हेलो, इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि हम एक्सेल शीट में कैसे मैथ्स के फार्मूलाज और equation को ऐड कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे insert tab पे जाएंगे। insert tab पे जाने के बाद Symbols Group में जाएंगे। Symbol Group में जाने के बाद हमारे पास यहाँ पे दो फंक्शन है, equation फंक्शन, symbol फंक्शन। तो सबसे पहले हम यहाँ पे equation फंक्शन इसको करेंगे। तो equation फंक्शन को हम यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे तब भी ये हमारे पास ऑप्शन ओपन होंगे। अगर ऐसा नहीं करना है तो हम equation यहाँ पे क्लिक करेंगे। Equation पे क्लिक करने के बाद हमारे पास ये दो टैब ऑटोमेटिक बन के आ जाएंगे, एक फॉर्मेट टैब है, एक डिज़ाइन टैब है। तो हम यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे equation बनाएंगे। तो equation बनाने के लिए हम यहाँ पे equation पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे हम इस थ्योरम को लेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये थ्योरम जो है यहाँ पे आ जाएगी। आने के बाद हम इसका साइज़ यहाँ पे इंक्रीज़ करेंगे। ये देखो हमने इसका साइज़ यहाँ पे 36 ये रखा, ये 36। आने के बाद हम इसको ड्रैग करेंगे और यहाँ पे ले आएंगे। यहाँ पे लाने के बाद इसके बाद हम यहाँ पे फॉर्मेट टैब पे क्लिक करेंगे और फॉर्मेट टैब पे क्लिक करने के बाद ये स्टाइल यहाँ पे चेंज करेंगे। अब यहाँ से कोई भी स्टाइल हम लेंगे। सपोज करो हमने ये स्टाइल चाहिए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये स्टाइल यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद हम डिज़ाइन टैब पे जाएंगे, यहाँ पे डिज़ाइन टैब पे क्लिक करेंगे। डिज़ाइन टैब पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे है इंक equation. तो इंक equation का मतलब ये होता है, सपोज करो यहाँ पे लिखा हुआ है ये x plus ए, ये लिखा हुआ है। यहाँ पे हम स्क्वायर रूट ये लाना चाहते हैं तो हम कैसे लाएंगे? तो ये काम करने के लिए हम यहाँ पे इंक equation यहाँ पे क्लिक करेंगे। या स्क्वायर रूट या प्लस का Symbol या माइनस का Symbol या डिवीज़न का Symbol, जो भी हमें बनाना है वो हम इंक equation के ज़रिए बना सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम कुछ भी यहाँ से इंसर्ट करेंगे वही यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो, सपोज करो हमने यहाँ पे स्क्वायर रूट ये यहाँ पे क्रिएट करना है तो हम क्या करेंगे, ये ऐसे हमने बनाया। बनाने के बाद ये देखो यहाँ पे ये बन के आ जाएगा। बनने के बाद हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे इंसर्ट करेंगे। तो इंसर्ट करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये बन के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पे ये बना हुआ है तो यहाँ पे हमने x को यहाँ पे लिखना है तो हम x को यहाँ पे डिलीट करेंगे। ये डिलीट किया। इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, हम यहाँ पे x लिखेंगे। ये देखो x, तो ये x यहाँ पे आ जाएगा।
तो इस प्रकार हम इंक equation में कुछ भी यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो इंक equation में सपोज करो ये हम इसको अंडू करते हैं, ये कंट्रोल जेड ये दबाया, अंडू किया। अंडू करने के बाद यहाँ पे हम प्लस का Symbol इंसर्ट करना चाहते हैं एक्स के पहले, तो इसको करने के लिए हम फिर यहाँ पे इंक equation यहाँ पे क्लिक करेंगे। एक्स के पहले यहाँ पे हम प्लस का Symbol इंसर्ट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे प्लस का Symbol यहाँ पे बनाएंगे। ये देखो यहाँ पे राइट पे क्लिक किया, इसके बाद यहाँ पे ये प्लस का Symbol बनाया। Symbol बनाने के बाद ये Symbol यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद फिर हम यहाँ पे इसको इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद ये देखो ये Symbol जो है यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से अगर कोई भी Symbol हमने इंसर्ट करना है तो हम इंक equation में जाके वो Symbol यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। अगर हमें डिवीज़न का Symbol चाहिए तो हम यहाँ पे प्लस का Symbol डिलीट करेंगे और यहाँ पे इंक equation पे जाएंगे। इंक equation पे जाने के बाद राइट यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डिवीज़न का Symbol बनाएंगे। ये देखो यहाँ पे डिवीज़न का Symbol ये बन गया। बनने के बाद यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद ये देखो ये डिवीज़न का Symbol यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद इसको डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद आगे हम करेंगे प्रोफेशनल। ये जो फॉर्म है प्रोफेशनल फॉर्म है, अगर हम इसको लीनियर में करेंगे तो इसका फॉर्मेट चेंज हो जाएगा। पहले ये जूम इसका यहाँ से कम करेंगे, ये देखो जूम इसका कम किया। कम करने के बाद हम यहाँ पे ये जो है प्रोफेशनल यहाँ पे दिया गया है, अगर हम यहाँ पे लीनियर पे क्लिक करेंगे तो इसका फॉर्मेट चेंज हो जाएगा। ये देखो ये लीनियर, तो ये जो फॉर्मेट है ये लीनियर फॉर्मेट है ये। अगर इसको नॉर्मल फॉर्मेट में रखना है, ये देखो यहाँ पे ये सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नॉर्मल टेक्स्ट यहाँ पे क्लिक किया तो ये जो यहाँ पे लिखा हुआ आ गया है ये नॉर्मल टेक्स्ट है। इसके बाद हम इसको अंडू करेंगे, ये अंडू किया, फिर प्रोफेशनल फॉर्म में इसको रखा, फिर जूम करेंगे, ये जूम किया। इसके बाद है यहाँ पे सिंबल्स। अगर हमें यहाँ पे Symbol को इंसर्ट करना है तो हम Symbol को भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे ये फर्स्ट Symbol है प्लस और माइनस का, ये यहाँ पे इंसर्ट करना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये देखो ये Symbol यहाँ पे आ जाएगा प्लस और माइनस का। अगर और Symbol यहाँ पे चाहिए तो इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद मोर बटन पे यहाँ पे क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे बहुत से Symbol दिए गए हैं, कौन सा Symbol चाहिए, जैसे ये Symbol चाहिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये Symbol यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे Symbol इंसर्ट कर सकते हैं। इसको यहाँ से डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद अगर यहाँ पे हमें फ्रैक्शन चाहिए, ये देखो यहाँ पे फ्रैक्शन ये चाहिए, अगर ये हमने यहाँ पे ऐड करना है तो इसको यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद ये फ्रैक्शन के बहुत से ऑप्शन यहाँ पे आ जाएंगे। सपोज करो हम यहाँ पे ये फर्स्ट वाले ऑप्शन को लेंगे, यहाँ पे क्लिक किया।
क्लिक करने के बाद हमने यहाँ पे जैसे ये ऊपर यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे इसको क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखेंगे एक्स और नीचे यहाँ पे लिखेंगे बाई। तो हमने यहाँ पे बाई पे क्लिक किया, ये बाई आ गया, तो ये फ्रैक्शन में बन जाएगा। इस तरह से हम इसको फ्रैक्शन में भी यहाँ पे कर सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे अंडू करेंगे, ये अंडू किया। अंडू करने के बाद यहाँ पे जैसे हमें सुपर स्क्रिप्ट में चाहिए, जैसे एक्स स्क्वायर ये चाहिए, तो ये करने के लिए हम क्या करेंगे, इसको पहले एक्स को यहाँ पे मिटाएंगे। जैसे एक्स स्क्वायर इसमें चाहिए तो ये कैसे लिखेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे स्क्रिप्ट पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे दिया हुआ है एक्स स्क्वायर, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो एक्स स्क्वायर यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा। अगर ऐसा नहीं करना है तो हम और ऑप्शन लेंगे, यहाँ पे इसको डिलीट करेंगे। डिलीट करने के बाद फिर यहाँ पे स्क्रिप्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये ऊपर यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, कौन सा ऑप्शन चाहिए, जैसे सपोज करो हमें ये ऑप्शन चाहिए, हमें यहाँ पे बाई स्क्वायर करना है, तो यहाँ पे बाई स्क्वायर नहीं है, यहाँ पे हमने बाई स्क्वायर लिखना है। तो इसको करने के लिए हम ये फर्स्ट वाले को लेंगे, यहाँ पे ये हमने लिया, यहाँ पे फर्स्ट पे हम क्लिक करेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे लिखेंगे वाई, और यहाँ पे ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टू लिखेंगे, तो ये देखो यहाँ पे बाई स्क्वायर ये आ गया। तो इस प्रकार यहाँ पे हम स्क्रिप्ट में कुछ भी यहाँ पे लिख सकते हैं। इसके बाद इसको यहाँ पे डिलीट करेंगे, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद इसी प्रकार ये आगे सभी ऑप्शन दिए गए हैं, इनका भी हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद जैसे यहाँ पे सपोज़ करो हमें ये मैट्रिक्स में यहाँ पे चाहिए, मैट्रिक्स चाहिए, तो ये कैसे बनाएंगे हम, ये मैट्रिक्स यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे बहुत से ऑप्शन आ जाएंगे। बना हुआ है, अगर ये चाहिए तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ये देखो इसमें आ जाएगा। अगर ऐसा नहीं चाहिए तो इसको यहाँ पे अंडू करेंगे, अंडू किया, यहाँ पे हमने यहाँ पे बनाना है मैट्रिक्स, तो हम यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे सभी ऑप्शन दिए गए हैं, किस में चाहिए, जैसे हमें इसमें चाहिए तो हम इसमें क्लिक करेंगे। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे, यहाँ पे ये मैट्रिक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम लिखेंगे, जैसे यहाँ पे फर्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे हम टू, इसके बाद आगे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे फाइव, और यहाँ पे नीचे यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हम एट, और इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे फोर। तो ये मैट्रिक्स में बन जाएगा। तो इस प्रकार हम यहाँ पे मैट्रिक्स में भी इसको बना सकते हैं। ये equation का हो गया। इसके बाद हम इसको अंडू करेंगे, ये अंडू किया सारा।
देखो अंडू किया। अंडू करने के बाद यहाँ पे सपोज करो हमें कोई Symbol चाहिए, तो हम Symbol को इंसर्ट करने के लिए यहाँ पे insert tab पे जाएंगे। इसके बाद Symbol Group में जाएंगे और यहाँ पे Symbol फंक्शन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये Symbol डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पे फ़ॉन्ट आ जाएंगे, किस फ़ॉन्ट में चाहिए, एरियल फ़ॉन्ट के अलावा और फ़ॉन्ट चाहिए तो यहाँ पे बहुत से ऑप्शन है, ये देखो। तो हम इसी को रहने देते हैं, यहाँ पे एरियल यहाँ पे यही रखा। इसके बाद आ गया सबसेट। ये जो Symbol है इसके भी आगे जैसे चेंज करना है, ये नहीं चाहिए हमें, तो सबसेट पे जाएंगे और यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ भी बहुत से ऑप्शन आ जाएंगे, किस में चाहिए, जैसे इसमें चाहिए तो इसके आ जाएंगे, और इसमें चाहिए तो इसमें आ जाएंगे, और फिर क्लिक करेंगे और नीचे बहुत से हैं, जैसे इसमें चाहिए तो इसमें आ जाएंगे। इसके बाद ये जो Symbol इसके आगे है, अगर इसमें से कोई Symbol हमें इंसर्ट करना है तो उसके ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे सपोज करो हमें ये Symbol चाहिए, ये वाला, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये Symbol जो है यहाँ पे आ जाएगा। तो इस वीडियो में हमने ये सीखा कि एक्सेल शीट में equation और Symbol को कैसे इंसर्ट किया जाता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।